नमस्कार, rajeshsirclasses में आपका स्वागत है। इस वीडियो में एक सरल सूत्र के द्वारा ये बताया जाएगा कि आपके महीने भर की बिजली कितनी आती है। आप आसानी से चाहें तो इस सरल सूत्र के द्वारा अपने घर की बिजली यूनिट को ज्ञात कर सकते हैं और मीटर आपका सही चल रहा है कि गलत चल रहा है इसको भी आप चेक कर सकते हैं इस सरल सूत्र के द्वारा। तो आप जानते हैं कि जब मीटर रीडिंग वाला आता है तो कहता है कि आपका सौ यूनिट, डेढ़ सौ यूनिट खर्च हुआ और इस रेट से, रेट जो है इस समय ग्रामीण का रेट है पाँच दशमलव पाँच रुपये प्रति मीटर तथा शहरी रेट है छः दशमलव पाँच मीटर। तो आप जो भी मीटर रीडिंग हो और जो भी रेट हो उसमें गुणा करके इस सरल सूत्र के द्वारा आप अपने बिल को चेक कर सकते हैं, वो बिल सही है मीटर वाला कि गलत है, इसको चेक कर सकते हैं। तो यूनिट में बिजली खर्च होती है तो एक यूनिट, एक यूनिट बराबर होता है एक किलो वाट घंटा। क्या होता है? एक किलो वाट घंटा। अब आप इसको वाट में बदलेंगे तो एक हज़ार वाट घंटा। आप अपने बिजली मीटर जो लगा रहता है उसके सामने खड़े हो जाएंगे तो जो उसमें देखेंगे तो डेट आएगा, सीरियल नंबर आएगा, अंत में ऐसे लिखा रहेगा किलो वाट घंटा, यानी जितना रहेगा सौ, दो सौ, डेढ़ सौ, एक सौ अस्सी जो भी रहेगा तो ये रहेगा। तो आप चाहें तो एक सरल सूत्र के द्वारा इस कितनी यूनिट खर्च हुई और एक यूनिट का जो रेट है उस समय उसके माध्यम से आप निकाल सकते हैं। मीटर रीडिंग वाला आता है आपके घर, वो मीटर रीडिंग को देखता, अपने पास एक छोटा कंप्यूटर मशीन लिया रहता है, उसमें सेट करता है, आपको खर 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 करके एक स्लिप निकलती पकड़ा देता है। आप देखते हैं कि इस पर इतना यूनिट है और इतना ये फिक्स चार्ज है और ये सब जोड़ करके पंद्रह सौ, ग्यारह सौ जो भी आपको ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन जा कर के बिजली काउंटर पर जमा करते हैं। तो एक साधारण सूत्र है जैसे आप वहाँ से निकाल सकते हैं, जैसे यूनिटों की संख्या, कितनी यूनिट कितने दिनों में खर्च हुई, यूनिटों की या यूनिट, यूनिटों की संख्या, या इसको किलोवाट घंटा भी कहेंगे, किलोवाट घंटा बराबर वाट गुणे घंटे गुणे दिन। बट ये सरल सूत्र है, इसके माध्यम से चाहे तो आप अपने घर कितना बिजली खर्च हुआ, कितनी यूनिट आई, उसको आप निकाल सकते हैं। मान लेते हैं कि आपके घर में तीन पंखे चल रहे हैं। कितने पंखे चल रहे हैं? तीन पंखे चल रहे हैं। और तीन पंखे, एक एक पंखा मान लेते हैं कि साठ वाट का है, तो इसमें आप गुणा कर देंगे साठ का, तो हो जाएगा एक सौ अस्सी वाट। ठीक, यूनिट निकालना चाहते हैं तो आप इसी से निकाल सकते हैं। मान लीजिए ये पंखे यूनिट निकालना चाहते हैं आप, तो वाट 180 तीनों पंखों का, घंटे मान लेते हैं दस घंटे चलते हैं। कितने घंटे चलते हैं? दस दिन, और तीस दिन का निकालना चाहते हैं, चाहे जितने दिन का निकाल दें, तीस दिन का निकालना चाहते हैं तो ये देखिए एक हज़ार, एक इससे, एक इससे, एक इससे कटा, और ये आ गया आपका अठारह तिया चौवन, चौवन यूनिट आ गया। मान लेते हैं छः बल्ब जलते हैं आपके पास, छः बल्ब हैं, और प्रत्येक बल्ब, अब तो एलईडी बल्ब है पंद्रह वाट का है, तो पंद्रह छक्का नब्बे वाट आपका खर्च हुआ। और यूनिट निकालना चाहेंगे इसका तो आप नब्बे गुणे, मान लेते हैं ये भी दस घंटे चलते हैं। कितने घंटे चलते हैं? दस घंटे ही ये भी चलते हैं, तो आप आसानी से निकाल सकते हैं। तीन, जो भी घंटे होगा आप वहाँ लिख सकते हैं, और ये हो जाएगा एक हज़ार, एक इससे, एक इससे, एक इससे, नौ त्रिक सत्ताईस यूनिट बिजली खर्च हुई। अब मान लेते हैं कि टीवी, टीवी जो आपके घर में चल रही है वो है सौ वाट की, क्योंकि अब वाट बहुत कम आते हैं, तो इसका यूनिट निकालेंगे तो ये हो जाएगा इसी सूत्र पर सौ, मतलब टीवी आपकी चलती है तीन, तीन घंटे मान लेते हैं, तीन घंटे चलती है तीस दिन का, तो ये जीरो जीरो दो जीरो इससे कट गए, नौ यूनिट खर्च हुई। और फ्रिज चलता है आपके घर में, फ्रिज देख रहे हैं, एक साधारण छोटा सूत्र इसके माध्यम से आप निकाल सकते हैं। मान लीजिए फ्रिज है, और ये मान लीजिए फ्रिज 150 वाट का है, अब इसकी यूनिट निकालना चाहेंगे, इसी प्रकार जो भी है आप निकाल सकते हैं। तो 150 वाट की जगह लिख देंगे। मान लेते हैं फ्रिज 20 घंटा चल रहा है, फ्रिज अधिक घंटे चलते हैं आप जानते ही हैं, और 30 दिन का एक हज़ार, कितना हो गया? ये नब्बे हो जाएगा। पंद्रह दूनी तीस, नब्बे नब्बे वाट। अब कितने वाट हो गए आपके टोटल? टोटल हो जाएंगे चार, ग्यारह, बीस, जीरो दो आ गया, दो जोड़ेंगे सात, दो नौ, नौ दूनी अट्ठारह, एक सौ अस्सी यूनिट बिजली खर्च हुई या किलोवाट घंटा, एक सौ अस्सी किलोवाट घंटा। अब देखिए इस समय जो रेट चल रहा है ग्राम शहरी का, शहरी रेट जो चल रहा है वो है छः दशमलव पाँच, तो गुणा करेंगे छः दशमलव पाँच तो ग्यारह सौ सत्तर, और इसका फिक्स चार्ज भी होता है तो वो भी आप इसमें जोड़ सकते हैं। और ग्रामीण तो एक सौ अस्सी गुणे पाँच दशमलव पाँच है रेट एक यूनिट का, तो आ जाएगा नौ सौ नब्बे। कितना आ गया? नौ सौ नब्बे रुपये। और इसमें कुछ फिक्स चार्ज होता है, एक वार्ड का शायद नब्बे होता है, एक सौ अस्सी, वो लिखा रहता है, आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। तो ये बिजली बिल लाई। अब तो जो पर्ची पर है ये मिलाएंगे तो आपका एक्यूरेट आएगा, यदि ये एक्यूरेट आ रहा है वो गलत है तो आप वहाँ शिकायत कर सकते हैं, कंप्लेन कर सकते हैं कि मीटर इन्हें आपका सही नहीं चल रहा है। नमस्कार।